हेलो बच्चों, let's read this question. The question says which of the following options consist exclusively of cnidarians, यानी कौन से ऑप्शन में जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो सारे ही फाइलम सीलेंट्रेटा या नाइडेरिया को बिलोंग करते हैं, ठीक है। फर्स्ट गिवन है Aplysia, then Gorgonia, then Spongilla and Hydra. तो अगर हम अब यहाँ पे बात करें एप्लाइजिया की तो इसका कॉमन नेम है सी हेयर, ठीक है, and this belongs to phylum Mollusca, ठीक है, मोलस्का से बिलोंग करता है, एम लिख रही हूँ मैं यहाँ पे। देन गॉर्गोनिया जो है ये नाइडेरियन है एक, देन स्पॉन्जिला एक पॉरीफेरन है, फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है इसका कॉमन नेम, एंड हाइड्रा भी नाइडेरियन है, बट क्योंकि मोलस्का एंड पॉरीफेरा फाइलम से मेंबर्स हैं इस ऑप्शन में तो ए इनकरेक्ट हो जाएगा। देन बी गिवन है हाइड्रा, सीलेंट सीलेंट्रेटा या नाइडेरिया फाइलम को बिलोंग करता है। पेनेट्यूला जिसका कॉमन नेम सी पैन है ये भी सीलेंट्रेटा फाइलम को बिलोंग करता है। ओवेलिया भी सीलेंट्रेटा फाइलम को बिलोंग करता है, बट एकाइनस यानी सी अर्किन जो है this belongs to phylum Echinodermata, तो ये भी क्या हो जाता है, इनकरेक्ट हो जाता है। देन सी गिवन है हाइड्रा सीलेंट्रेटा को बिलोंग करता है, ओवेलिया सीलेंट्रेटा को बिलोंग करता है। एडेम्सिया का कॉमन नेम है सी एनामोन, ये भी नाइडेरिया या सीलेंट्रेटा को बिलोंग करता है। फाइसेलिया का कॉमन नेम है पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर, ये भी सीलेंट्रेटा को बिलोंग करता है। तो सी ऑप्शन करेक्ट जा रहा है हमारा। डी में देखो स्काइफा पॉरीफेरा को बिलोंग करता है, हाइड्रा सीलेंट्रेटा को, एडेम्सिया जिसका नाम सी एनमोन है ये भी सीलेंट्रेटा को, एंड फाइसेलिया जिसका नाम Portuguese Portuguese of Portuguese man of war है ये भी सीलेंट्रेटा को बिलोंग करता है। तो यहाँ पे क्योंकि ये पॉरीफेरा को बिलोंग करता है डी ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो जाएगा। हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है that will be option C. इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको इलेवेंथ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 41 पे मिलेगी। आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।